चलो जी वीडियो के स्टार्टिंग में एक्षीट बोल दू कि Captain Vice Captain Manage चुने हैं वो Mega Contest के हिसाब से चुने है Head to Head के हिसाब से नहीं चुने है Head to Head के हिसाब से अगर आपको Captain Vice Captain चाहिए तो All-Rounder Section से अभी से बता रहा हूं सोफिया डर्वाइन या आमिला केर यह दो आपके लिए Solid option है Head to Head अगर आप खेल रहा हूं मैं अभी से बता रहा हूं इन दूनों में से केसी कॉप Captain मैं सकते हूं है तो ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ही आपको एक दमी हाथ चोड़ती हूं मिल जाएंगे अभी चले गारा राइगुलर जैसी चल रही है वैसी चलेंगे एक न्यूस दे दूमा ऑस्ट्रेला की तरफ से यह है कि लसी पैरी जो की इंजर चल रही थी ठीक है वो रोलड आउट ह हो गई है तो पूरे अभी सीरीज में नहीं खेलेंगे तो इनको ट्राइए मत करना सस्पेंस में थी हलकी टीम के साथ जूड़ी हुई है पर प्लेंग 11 में नहीं खेलेगी ओके लास मैच में क्या हुआ ऑस्ट्रेले मोमेंस 129 पर टू बड़ी आसानी से चेस करती है ओके को हूँ अगर थोड़े रन बनते हैं तो मतलब 150 के असपास 139 और 138 के असाथ से नहीं बना रहा हूँ जैसे कि दोनों ही टीमों के अभी तक कुछ बड़े स्कोर्स नहीं बने ठीक है तो इसके हिसाब से नहीं बना रहा हूँ मैं यह लगे चल रहा हूँ अगर इस मैच में थ थो राऊओ ऐसाबसे नहीं बना रहा हूँ बालर म से इसम्था नहीं बना रहा हूं बता दू यह तो मैं बना है चा fliesे होगए धाट बथा बनमी घ्राट इंचव क्रणे सबिपसर नहीं इक मिनिमममे को दोनों भी ले सकते हैं ऑड हुआ हर ब João के मिनिममम को आप ढूंग को एक तो रखो ही रखो, बागी रेचल हाई ने साफ के ओपर डिपंड करेगा, ऐशने काडर को इस मैच में लेके चलना, सोफिया मॉनिक से इस मैच में लेके चलना ठीक है, बागी नीचे सा डिपंड करेगा आपके उपर, पर मैं जैस जोसना को नहीं छोड़ने वाला, मेरा इसके साथ है, डली सान ने दोनो मैचेस में लगातार हमें अच्छा विनिंग कराके दिये, बागी इंपोर्टेंस तो देखो यार, जो चावर और करती है न, वो में फिग्रेट में वो विगेट ले सकती है, ये बात साफ है, सोफिया मॉनिक चैस जोसना और डली साइन थी इन भी मेरा बोली इंपोर्ट में फोकस रहेगा, बाटिंग अटर से बात करो, तो एलिसा है लिए और बात मुनी में से कोई एक आपको मेना बता दिये, ओके आपके उपर फैसला है, नीचे साथ हो निजजलेंड की टीम से सोफेट रवाइन को नूमर वन उठा के चलिए, नुमर टू, मैडी ग्रीन, आपको क्रेड़ेट की दिक्कत होगी, इसलिए हो सकता है, आपको मैडी ग्रीन लेनी पड़े लिकेट की बिटर में, बरी चोईस नहीं है, बुछ चोईस ठीक है, उसके पाद में से बात बुली थी कि सेथर वेट को जरूर ले लेना, किवल राउंटर के तौर पर खेल रही है, एक से तीन ओवर आपको कराके दे देगी, 22-7 मैच में, बहुत इंपोर्टेंट ऑप्शन है, टीम के वाइस केप्टन है, जब तक सोफियर रवाइन केप्टन नहीं थी, वर्ल्ड कप में सूजी बेट से ही आपकी कप्तान थी, नीचे पर बाकी आपके वाइन के टीम के उपर, मैं ज़्यादा दमबा वीडियो नहीं बनाओंगा, यार योगी वोमें के वी आपको समझाओंगा, तो एक एक प्लेयर को समझाने में, फिर तो मेरे को यार 30-35 चाहिए, अगर मैं डिटेल में समझाओं, डिटेल में समझाओं तो ठीक है, पर उतना तो नहीं समझाने वाला में, उतना तो मुझे भी पता है, कि वोमेंस के क्रेट के मैचेस को इतना में नहीं दे रहा हूं टाइम, कोई और मैच होता किसी और वोमेंस का, तो मैं बताता भी, पर इंग्लैंड, निउस्ट्रेलिया, ये तीन ऐसी टीम है, इ इवन मैं तो ये भी मानता हूं, इंडिया के वो प्लेयर्स भी इसी हैं, जिनके बारे आपको नहीं बता होगा, हाँ, आप जानते होंगे इस प्लेयर्स को, मितादी राच को, अर्बन पिड को, लेकिन फिर भी जो करण्ट इंडिन टीम आएगी ना, आप जाब देखोगो वोमें से, तो वो अभी तक की जो टीम चल रही है, उससे डिफरेंट होगी, आप देखना हूं, उसके बारेओं आपको नहीं पता होगी जाएत तर चीज़े, बट ये टीम है, तो ये प्लेयर्स थो सब को पता है, इनके बारेमें किया बता हूं, इनके बारे में, ऐली साय के साब से बाकि एड़ तो नहीं बोलूगा पर रिलेना जरूर अपने टीम में रेचल हाइनस अगर आप अच्छा औप्शन रहेगा गाई अस्ट्रेलिया की टीम से अगर आप रेचल हाइनस को अपने टीम में रखते हो तो आपकी ग्रेड़िट की जो दिक्कत हो रही है न पर मैंने नहीं किया देखो मैं एक चीज़ दिखा दू टीम देखा आप अस्ट्रेलिया के फिर बताऊं मैंने कि यहां पर बड़ी घड़ बड़ी भी किया है मैंने बैत मुनी को रखा ओपनिंग में ओके सबसे मैं कहूंगा आपको कि रेचल हाइनस को आपनी टीम में किस इनको यहां से एक और चैंज करना पड़ेगा आपको मैंने कि पर अ डठीएним क को आख़ लिया उसके बाँ निरुपर क्रेडिट को है α्रेजंगे को फ़ीं को बाल कि नहीं करके जो को सबक्राबर्खक्रें करुंगा गर्ड़ाइन की जाए नीचे आता हुब ले मस्कर लिया नगी चौन करूंगा अगर आप चाहें तो आप कर सकते हैं ऑस्ट्रेलिया की एक क्लियर करके निज़लेंड की एक रख सकते हैं कैप्टन के लिए क्लियर कर दूँ मैंने मेगा कांटेक्स के साफ से बिलकुल नहीं के बात की अपडेट आपको खोदी जॉइन करनी पड़े ही क्योंकि जिस टाइम पे मैच सुबह सुबह के टाइम पर उस टाइम पर मैं अविलेबल नहीं रहता बाकि अगर आप टेलिग्राम में चुड़ना चाहते तो जब मैं वीडियो शूट कर रहा हूं होगे मेरे कुछ मैसेज भी आगए जब मैं वीडियो शूट कर रहा हूं लाइव तो ख्यार इसको छोड़ो आने पर लगए मैं कुछ हुआ है मेरे कहल में देखता हूं है भाई साब मजा आ गया ओके कुछ विनिंग्स आई है अभी अच्छा आई पेल का अभी में रात वीडियो शूट कर लेगी ठीक है ये जरूर पढ़ लेना क्या है साथ बच के 23 मिनिट पर साथ बच के 24 मिनिट पर इनको जरूर सुन लेना एक बार अगर आप एक experience exposure चाहते हूं मेरी दरफ से तो thank you बागे telegram का link में description में दिया ही हुआ है ठीक है जिसको join होने description की पहले line में telegram का link के आ जाना जोड़ जाना पर ये वाला जो match है newsletter का ये telegram में cover नहीं हो रहा है और इसे साथ ही बसाथ बता दो Frankfurt की series में आज cover नहीं कर रहा कि तो मैं आपसे एक वादा किया था कि अगर मुझे एक तरफा winnings नहीं मिली Frankfurt के matches में winnings मिली मुझे आखरी के 2 matches में लेकिन मैंने बोला था कि एक तरफा अगर मिलेंगी तो ही मैं आगी Frankfurt की series cover करूंगा और एक तरफा winning हमें पूरी series के 9 matches जो अब तक हुए है पूरे पूरे उसमें से 3 matches में एक तरफा एक तरफा one side is जिसमें हम winnings अच्छी आजाती है ECS से पर मैं स्टिल आप आगे के ECS के Frankfurt के cover नहीं करा आप फ्यूचर वाले देखते हैं को ECS आगी तो सब्सक्राइब करेंगी इस वीडियो में तो इतना ही चैनल को like, share, subscribe करना है तो रोक चाओ फिर कभी कर लेना विडिवाए गाई, subscribe, take care, thank you